हाय दोस्तों, तो एक और ज़बरदस्त वीडियो लेकर आया हूँ। Pakistan ने Sri Lanka का भी इन्फ्लेशन का रिकॉर्ड तोड़ दिया है। क्या है सारा सिनेरियो, बात करेंगे इस वीडियो के अंदर। तो जल्दी से इस वीडियो को देखते हैं, फिर इसके ऊपर बात करते हैं, अपने कमेंट भी देते हैं, रिएक्शन भी देते हैं। तो जल्दी से आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं।
नमस्कार and welcome you to world affairs. मैं हूं प्रशांत धवन। Now recently Pakistan ने कुछ ऐसा करके दिखाया है जो देखकर ना सिर्फ एशिया पूरी दुनिया शॉक्ड है। इस पर रिसेंटली बहुत आर्टिकल पब्लिश हुए, आपने देखा होगा न्यूज़पेपर के फ्रंट पेज पर इस पर आर्टिकल पब्लिश हुए और बहुत से रिपोर्ट्स पब्लिश हुई। ये तक लिखा गया what a tragedy, क्योंकि यही सेंटेंस आप इस्तेमाल करोगे because हुआ यहाँ पर क्या है कि Sri Lanka एक ऐसा देश जो अपने कर्जों पर डिफॉल्ट कर चुका है, जिसको आज के समय कोई उधार देने को तैयार नहीं है। इंडिया, यूएस, ऑस्ट्रेलिया, जापान, हम सब कोशिश कर रहे हैं कि Sri Lanka की इकोनॉमी को कैसे ना कैसे करके हेल्प करे, वापस इस कंट्री की इकोनॉमी को रिकवर करने में हेल्प करे। ऐसे कंट्री की जो इन्फ्लेशन थी ना, उसको भी Pakistan ने बीट कर दिया है। ये काफ़ी शॉकिंग है, मैथमेटिकली किसी को समझ नहीं आ रहा कि ये Pakistan ने अकॉम्प्लिश किया कैसे है। और इसके बारे में आपने देखा होगा, चाहे इंटरनेशनल मीडिया हो, इंडियन मीडिया हो, सब लोग लिख रहे हैं कि Pakistan inflation outpaces Sri Lanka as Asia's fastest. अब आपको वैसे अभी मैं लिस्ट दिखाऊंगा इन्फ्लेशन रेट्स की कि किस तरीके से Pakistan में इन्फ्लेशन लगातार बढ़ती जा रही है। और इवेंचुअली एक टाइम पे क्या होगा कि इस कंट्री में ना मिडिल क्लास ऑलमोस्ट किल हो जाएगी, उनकी जो भी सेविंग्स हैं कुछ उसकी इतनी वैल्यू बचेगी नहीं, और फिर उसके बाद एक बहुत ही बड़ा इकोनॉमिक कोलैप्स भी आ सकता है। डिस्कस करते हैं इस टॉपिक को, मगर सबसे पहले ना मैं आपको दिखाता हूं कि इन्फ्लेशन रेट अभी चल क्या रहे हैं कंट्रीज के हिसाब से, इंडिया में क्या रेट चल रहा है अभी। नाउ यहाँ पे आप लोग देख पाओगे एशिया की जो कंट्रीज हैं इनके इन्फ्लेशन रेट क्या चल रहे हैं। Now again यहाँ पे मैं मेंशन कर दूं, इन्फ्लेशन रेट कम होना एक देश की आबादी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है। आई मीन मैं ये भी नहीं कह रहा कि बिल्कुल जीरो के आसपास रखो, थोड़ी बहुत इन्फ्लेशन चाहिए भी होती है ताकि कंपनीज भी बेनिफिट कर पाएँ, जॉब्स भी क्रिएट हो, मगर ज़्यादा इन्फ्लेशन एक बार हो गई तो जो पैसा मिडिल क्लास ने सेव करके बैंक में रखा हुआ था ना, उस पैसे की जो वैल्यू है लगातार क्रैश होती रहती है। कई देश है, एक देखो पैटर्न नोटिस किया गया है over the years failed countries में कि कंप्लीट कोलैप्स से पहले लगातार तीन चार साल ना वहां पर इन्फ्लेशन बहुत हाई रहती है, मिडिल क्लास की सेविंग बिल्कुल जीरो हो जाती है, तब जाके लोग सड़कों पे आते हैं और फिर एक कंप्लीट कोलैप्स होता है कंट्री का। ये एक पैटर्न नोटिस किया गया है over the years in many countries. चाहे आप युगोस्लाविया में भी देख लो, इन्फ्लेशन रेट बहुत ज़्यादा हाई था लंबे समय तक। तो अभी वैसे अगर हम एशिया में देखें तो चाइना में इन्फ्लेशन रेट एक परसेंट से भी कम हो चुका है। चाइना में वैसे मैं आपको ये बता दूं, Inflation rate ये लोग प्रॉपरली कंट्रोल करके रखते हैं, क्योंकि ये करना आसान भी रहता है, सरकार के पास कंट्रोल बहुत ज़्यादा होता है, सरकार मार्केट्स, प्रोडक्शन वगैरह सब कुछ ऐसे कंट्रोल करती है, इवन कंजम्पशन के दुकानों में बिकेगा क्या क्या नहीं बिकेगा, कि ये लोग इन्फ्लेशन प्रॉपरली मैनेज कर लेते हैं। चाइना की कम्युनिस्ट पार्टी ने अपनी टॉप प्रायोरिटी बना रखी है कि अपने देश में इन्फ्लेशन नहीं बढ़ने देनी, क्योंकि जिस दिन इन्फ्लेशन बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी, लोग वैसे ही तंग आ रखे हैं एक पार्टी की वजह से, तो उस टाइम रेवोल्यूशन ना हो जाए। तो आप कह लीजिए चाइना में ना हमेशा आप देखोगे चार पाँच परसेंट से कम ही ये इन्फ्लेशन रखते हैं। फिर इंडिया को आप अगर देखो तो इंडिया में भी इन्फ्लेशन थोड़ी कम हुई है। यहाँ पे आप देख पाओगे इंडिया की इन्फ्लेशन दिखा रहे हैं ये 5.66% के आसपास, जो आरबीआई का टारगेट है उससे फिर भी थोड़ी ज़्यादा है, मगर कंपेयर टू अदर कंट्रीज हमारी इन्फ्लेशन काफ़ी कंट्रोल में है। नाउ इंडिया से आगे आप अगर जाओगे तो आप देखोगे बांग्लादेश ऑलमोस्ट 10% की इन्फ्लेशन, मंगोलिया 12% की इन्फ्लेशन। फिर यहाँ पे आपको डेंजर कंट्रीज दिखेंगे जिनकी इन्फ्लेशन 30% से भी बहुत हाई है। इनकी मिडिल क्लास की जो वेल्थ थी बिल्कुल इरोड हो रही है लगातार। प्राइसेस हर चीज़ के, सब्जी के, आटे के, हर चीज़ के प्राइसेस लगातार बढ़ रहे हैं। और यहाँ पे आप देख पाओगे Sri Lanka में पहले इन्फ्लेशन थी 50% के आसपास, इन्होंने इन्फ्लेशन कंट्रोल करके इसको 35% कर दिया। Pakistan की इन्फ्लेशन 35% थी, ये इन्फ्लेशन सडन स्पाइक की वजह से अब 36.4% तक जा चुकी है। हालांकि यहाँ पर मैं ये कहूँगा कि एशिया में सबसे ज़्यादा खराब इन्फ्लेशन लेबनान की है। जी हाँ, लेबनान इसराइल के नॉर्थ में जो देश है वो भी बिल्कुल कोलैप्स के करीब है। मैं यहाँ पर यह कहूँगा उल्टा Pakistan से कई गुना ज़्यादा खतरा कोलैप्स का लेबनान पे है। बट Pakistan जिस ट्रैजेक्टरी में जा रहा है, जिस ग्रुप में ये लोग जा रहे हैं ना, इवेंचुअली आप देखोगे लोग यहाँ पर सड़कों पे आ जाएंगे, क्योंकि इन दी एंड जब बात आती है सर्वाइवल की, खाने की, तो लोग एस्टेब्लिशमेंट से लड़ना स्टार्ट कर देते हैं। नाउ इन्फ्लेशन का देखिए एक बहुत ही डायरेक्ट इम्पैक्ट आता है एक देश की करेंसी पर। ये बहुत ही सिंपल सा मैं आपको एक इकोनॉमिक सिद्धांत दिखा रहा हूँ। Inflation reduces the value of currency over time. तो अब जिस तरीके से Pakistan की इन्फ्लेशन आउट ऑफ कंट्रोल हो गई है ना, तो अब पॉसिबिलिटी मैं कहूँगा बहुत ज़्यादा हाई है इवेंचुअली कि Pakistan का जो रुपी है एक डॉलर के मुकाबले 300 के आंकड़े को क्रॉस कर जाएगा। अब मैं कहूँगा कि it is very much possible. Indian rupee के कंपैरिजन में आप ये समझ लो 1000 Indian rupees is equivalent to around 3500 Pakistani rupees. और इस सब का इम्पैक्ट देखिए लोगों की स्पेंडिंग पे साफ दिख रहा है। मैं जो यहाँ पे बातें कर रहा था लोग सड़कों पे आ जाएंगे, दिक्कत हो जाएगी, ये एक पैसे की भी एग्जैजरेशन नहीं है, ये अतिशयोक्ति नहीं है।
अभी रिसेंटली नोटिस किया गया, लोग स्पेंड कितना करते हैं फेस्टिवल में। इंडिया में आप देख लीजिए सबसे बड़ा फेस्टिवल इन इकोनॉमिक टर्म्स भी आप देख लो, वैसे भी देख लो सेलिब्रेशन के हिसाब से ये दिवाली रहता है। दिवाली में हम लोग देखते हैं कि लोगों ने स्पेंड कितना किया, कितना इजाफा हुआ, कितना इंक्रीज हुआ, कितनी इकोनॉमिक एक्टिविटी ज़्यादा हुई कंपेयर टू लास्ट ईयर। और आप देखोगे हर बार इंडिया में जब दिवाली होती है तब लोगों की स्पेंडिंग और ओवरऑल you know economic जो एक्टिविटी है ये बढ़ती है। Pakistan में जो ईद रिलेटेड स्पेंडिंग थी ना, ये 40% कम हो गई। ये मैं कहूँगा बहुत शॉकिंग है, क्योंकि Pakistan प्रिडोमिनेटली एक इस्लामिक कंट्री है, तो यहाँ पे लोग ईद सेलिब्रेट करते हैं, लोग बाहर निकलते हैं, परचेजेस करते हैं, बट कंपैरिजन में आप देख लीजिए लोग 40% कम खर्च रहे थे। क्यों? क्योंकि जो पैसा उनके हाथ पे था उसकी वैल्यू बहुत कम हो चुकी है। और अगर आप सोच रहे हैं कि Pakistan की हिस्ट्री में हो सकता है कि ऐसे मुश्किल दिन इन्होंने पहले भी देखे हो, 1965 की जो वॉर थी जो वो हारे थे, फिर 1971 की वॉर के जो लॉसेस थे, नहीं, ये आप किसी वॉर से भी कंपेयर नहीं कर सकते। Pakistan के साथ आज के समय जो हो रहा है, जो सड़कों पे जो न्यूज़ आ रही है, वहाँ पर लोग जिस तरीके से खाने के लिए लड़ रहे हैं, ऑफ कोर्स मैं यहाँ पर बड़े शहरों की बात नहीं कर रहा, जो Pakistan के रूरल एरिया है प्रिडोमिनेटली मैं उनकी बात कर रहा हूँ, वहाँ पर इतनी ख़राब हालत Pakistan की फॉर्मेशन से लेकर अब तक नहीं हुई है। This is you can say the worst economic crisis since the country's formation in 1947। तो इसलिए अब देखना होगा कि इवेंचुअली यूएस किस तरीके से बेल आउट करेगा Pakistan को। मैं नहीं मानता कि Pakistan इवेंचुअली कोलैप्स करेगा। United States of America ensure करेगा कि कैसे ना कैसे करके Pakistan फ्लोट करता रहे। बट ये देखना बहुत ही इंटरेस्टिंग होगा कि इतनी हाई इन्फ्लेशन को इनकी जनता, इनके लोग कब तक एक्सेप्ट करेंगे। और इससे बड़ा क्वेश्चन ये आता है कि ऐसे टाइम में अगर मान लीजिए इंडिया कश्मीर में कुछ मूवमेंट करता है, इंडिया कोशिश करता है कि जो Pakistan ऑक्यूपाइड कश्मीर है वापस हम इंडिया में मर्ज करें, उस केस में क्या Pakistan संभाल पाएगा अपनी economy, defence? That is a very interesting question. तो ये टॉपिक देखें न्यूज़ में रहेगा, मैं इन द फ्यूचर इस पर अपडेटेड वीडियोस लाता रहूँगा। फाइनली यहाँ पे मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा जिसका आंसर आप लोग करोगे कमेंट सेक्शन में। इन्फ्लेशन को किसके बेसिस पर हम मेजर करते हैं? ये क्वेश्चन मैं पहले पूछ चुका हूँ, अलग तरीके से फिर से पूछ रहा हूँ चेक करने के लिए कि बहुत ही बेसिक क्वेश्चन जो है ये काफ़ी बार वेरियस एग्जाम्स में भी आ चुका है, ये कितने लोग आंसर कर पाएंगे। तो इन्फ्लेशन को मेजर करते हैं किसके बेसिस पर? होल।
तो दोस्तों ये थी वर्ल्ड अफेयर की वीडियो। अच्छी वीडियोस बनाते हैं ये, काफ़ी डिटेलिंग वीडियोस होती हैं और इनके चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। और दोस्तों बात कर लेते हैं इस वीडियो के बारे में। Inflation pakistan के अंदर बहुत बढ़ गई है, ये बात बिल्कुल सच है। आजकल जो मिडिल क्लास तबका है वो सारे के सारे जिससे भी मुलाकात होती है, और हम खुद मिडिल क्लास हैं तो जिनसे भी हमारी मुलाकात होती है, मिलना जुलना होता है, वो सब यही बेचारे गिला शिकवा कर रहे होते हैं कि यार जितनी सैलरी है उसमें गुजारा नहीं हो रहा, रेंट दें घर का, या बिजली का बिल दें, गैस का बिल दें, या खाएँ पिएँ, एजुकेशन है, फिर हेल्थ है।
वो सारी चीज़ें मसले मसाइल के अंदर घिरी हुई हैं। और इसकी वजह क्या है? पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी हो गई है पाकिस्तान के अंदर। जो गवर्नमेंट चल रही है इसको कोई भी इतना ज़्यादा सपोर्ट नहीं कर करता, पर ये गवर्नमेंट फिर भी चल रही है। और उसके बाद यहाँ पे इलेक्शन होने वाले थे, वो इलेक्शन भी फ़िलहाल लटके हुए हैं दो सूबों के। और अब नेशनल असम्बली के जो इलेक्शन है वो अक्टूबर नवंबर में जाके हैं, अक्टूबर सितंबर में हैं, उसके बाद ही कुछ हो पाएगा। पर इन्होंने जो बात की कि यहाँ पे लोग लड़ रहे हैं खाने के लिए, आटे के लिए, और इस तरह की न्यूज़ें मैंने और भी देखी हैं इंडिया के अंदर। ये सरासर गलत है भाई, कोई लड़ भिड़ नहीं रहा, कोई रोडों पे नहीं आया हुआ। बोलो तो मैं व्लॉग्स बना के भी आपको दिखाऊंगा, और आपको यकीन नहीं आता तो पाकिस्तानी व्लॉगर जितने सारे हैं तो आप वीडियो सर्च करो, देख लो। अगर कोई लड़ाई बड़ाई, कोई दंगा फसाद हो रहा है बड़े या छोटे शहरों में कहीं पे भी, तो पता लग जाएगा। होता ये है कि भाई किसी भी मुल्क के अंदर जब आप उसका सोशल मीडिया खोल के देखते हो ना, तो आपको रियलिटीज़ दिख रही होती हैं, और रियलिटी के अंदर ये नहीं है। हाँ ऐसा है कि आटे के पीछे लोग मरे हैं, आटे की लाइनों में लगे हैं। होता ये है कि भाई फ्री में आटा बांटने की एक स्कीम चलाई यहाँ पे गवर्नमेंट ने। अब गवर्नमेंट हमारा ये काम करती है, कोई भी काम करती है ना, तो उसकी बहुत अच्छी स्ट्रेटजी नहीं बनाती, उसका बहुत अच्छा प्लान नहीं बनाती। इस मामले में थोड़े से लैक कर जाते हैं। और वहाँ लैक इन्होंने ये किया कि भाई आटा तो बांटना है, उसके लिए कोई इंतज़ाम नहीं बनाया कि भाई इस इस तरीके से लाइन लगेगी, लोग आएंगे और आटा लेके चले जाएंगे। और वहाँ पे उन्होंने क्या करा, सबको बुला लिया, सब भगदड़ मच गई एकदम से। और मैं आपको बताऊँ कि जहाँ पे आपके पास पचास साठ लोग आ जाए ना, उसको कंट्रोल करना बहुत मुश्किल काम है। और इस तरीके की सिचुएशन में आ जाए जहाँ पे वो भाग दौड़ करने को भी तैयार हो, उनको पता हो ख़ास तौर पे कि भाई भाग दौड़ करेंगे तो हमें चीज़ मिल जाएगी। होता नहीं है ऐसे कुछ भी, होता नुकसान ही है उल्टा। पर वो इन चीज़ों को इंश्योर कर रहे होते हैं और कुछ थोड़े से थोड़े से गलतियाँ कर जाते हैं लोग वहाँ पे। मैं यही गलती का वर्ड यूज़ करूँगा कि भाई वो गरीब लोग होते हैं बेचारे, वो भूखे होते हैं, वो सब चीज़ों को नहीं देख रहे होते कि यार क्या है, वो भाग दौड़ करके समझते हैं कि हमें हासिल हो जाएगा। जबकि यही काम अगर आप किसी अच्छे ऑर्गेनाइजेशन को दे दो, ठीक है, आप पुलिस को दे दो या आर्मी को दे दो या कोई और एनजीओ को दे दो, तो वो चलाएगी। एनजीओ कितना काम कर रही होती है, फ्लड आया एनजीओ काम कर रही थी, ठीक है, और इस तरीके से एनजीओ कोविड के अंदर काम करती रही है, कोई भाग दौड़ नहीं हो रही थी, कोई मार कुटाई नहीं हो रही थी, कोई मर नहीं रहा था। उसकी वजह ये कि सही से तरतीब बना के लाइनें लगाई, खाना दिया और स्टैम्प भी दिया जाता है बहुत सारी एनजीओ के अंदर। अभी भी आप जाएंगे, जैसे जेडीसी वाले हैं, सैलानी वेलफेयर वाले हैं, ईदी वाले हैं, ये पाकिस्तान के अंदर काम करते हैं। आप इनके डिफरेंट डिफरेंट शहरों में जाएं, इनके दस्तरखान चेक करें, इन्होंने लगाया हुआ था, लोग आते हैं, बैठते हैं, खाना खाते हैं, चले जाते हैं, चूँ चाँ भी नहीं हो रही थी, बातचीत तक की आवाज़ नहीं आ रही होती। यार आप लोग तो वो बात करें, कोई उनको मना नहीं कर रहा होता कि बातचीत नहीं करना आपस में, पर वो बहुत एक मुनज़्ज़म निज़ाम बना के उन्होंने काम किया हुआ। निज़ाम चाहिए, बेसिकली सिस्टम होना चाहिए। आप आटा बांट रहे हो, सिस्टम के तहत दे दो, आप मुझे आटा दे दो सारा, मैं बंटवाता हूँ, एक एक बंदे तक पहुँचेगा भी, और कोई कोई इस तरह की एक्टिविटीज़ भी नहीं होंगी। उसकी वजह है कि मैं क्या करूँगा, तीन चार बंदे हायर कर लूँगा कि भाई आपने लाइन बनवानी है, मेंटेन करना है डिसिप्लिन, और डिसिप्लिन मेंटेन करा के फिर आपने बांटना है। आहिस्ता आहिस्ता लाइनें लगेंगी और ये काम होगा। अभी मैं अफ़गानिस्तान की एक वीडियो देख रहा था, बीबीसी की, सॉरी अल जजीरा की वीडियो थी, उन्होंने वहाँ पे डेली वो फूड जो है ना वो सप्लाई कर रहे होते हैं, राशन सप्लाई कर रहे होते हैं। अफगान हुकूमत के साथ बड़ा मसले मसाइल है, उनकी भी इन्फ्लेशन बहुत हाई है, उनके पास वो मतलब बहुत मसले मसाइल खड़े हुए हैं, सब दुनिया में कोई भी उनको एक्सेप्ट नहीं कर रहा, तो उनके पास तो खाने पीने के बहुत ज़्यादा मसले बने पड़े हैं। तो वहाँ पे भी क्या है, डिसिप्लिन के साथ अगर चीज़ें हो रही है ना तो वहाँ पे इस तरह का कुछ भी नहीं हो रहा, तो यहाँ पे भी नहीं होगा। हाँ, यहाँ पे तीन चार इंसिडेंट हो गए, वो गलतियों से हुए और अब बढ़ रहा है, दिख रहा है, कुछ भी नहीं हो रहा। कोविड के दरमियान इमरान खान ने एहसास प्रोग्राम के थ्रू पैसे बांटे हैं, वहाँ पे भी कुछ नहीं हुआ। भाई ये था कि लाइनें लगती थी, तरीके से होता था तो कुछ भी नहीं होता। तो ये चीज़ें जो इस तरह पोर्ट्रे कर देते हैं ना ये लोग गलत, कि वहाँ पे इन्फ्लेशन हो गई है तो लोग लड़ रहे हैं आपस में, तो ये हो रहा है तो वो हो रहा है, ऐसा कुछ भी नहीं है। अगर आप लोगों को यकीन नहीं है तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बोलिएगा, मैं आप लोगों को व्लॉग बना के दिखाऊंगा, सड़कें दिखाऊंगा। कराची मैं इन शहर के अंदर रहता हूँ, ठीक है, और मैं आपको दिखाऊंगा यहाँ पे कोई मार धाड़ कुटाई कुछ नहीं है, सब लोग अपने अपने काम करते हैं, खुशी से रहते हैं, मिलजुल के काम करना चाहते हैं, काम करके हक हलाल की खाते हैं, ठीक है। ये जो चीज़ें आप लोगों को दिखाई जाती है ना, थोड़ी सी आप लोगों का मिसकंसेप्शन है, इसको ठीक करें। वीडियो कैसी लगी है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, आप लोगों की क्या राय है मुझे कमेंट करके बताइएगा। मिलते हैं अगली इस वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।